नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर महिपाल सिंह राठौड़ और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ चर्चा करूंगा high altitude warfare के बारे में। ऊंचाई वाले पर्वतीय क्षेत्रों में लड़ाई लड़ते समय हमारे सैनिकों के सामने क्या चैलेंजेस आते हैं, क्या परेशानियां आती है, उनको यहाँ पर मैं डिस्कस करूंगा। और भारत और चाइना की जो रिसेंट क्लैशेस हैं वो सभी माउंटेन एरियाज में हुए हैं, तो इसीलिए high altitude warfare थोड़ा हमारे लिए भी चर्चा का विषय रहा है और इसके बारे में कुछ बेसिक जानकारियां मैं आपसे साझा करना चाहता हूँ। अगर आप मुझसे सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो मुझे ट्विटर, इंस्टाग्राम या फेसबुक पर इन आईडीज़ पर फॉलो कर सकते हैं। मेरे सभी लेक्चर्स के अपडेट्स आपको यहाँ प्राप्त हो जाएंगे। अगर आप लेक्चर्स के पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो इस टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी करना चाहते हैं, आईएएस बनना चाहते हैं, तो StudyIQ app पर आपके लिए यूपीएससी स्मार्ट कोर्स अवेलेबल है। इस कोर्स को बनाया है StudyIQ की फैकल्टीज और कई आईएएस और आईएफएस ऑफिसर्स ने। तो इन फैकल्टीज के सिस्टमैटिक कोर्स मटेरियल के द्वारा आप घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन पर आईएएस की तैयारी कर सकते हैं। आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, किसी मेट्रो सिटी में माइग्रेट करने की आवश्यकता नहीं है। तो जल्द से जल्द डाउनलोड कीजिए StudyIQ app को गूगल प्ले स्टोर से। इस पर आईएएस के अलावा अन्य कई एग्जाम्स के कोर्स अवेलेबल हैं और अभी इन पर ईएमआई ऑप्शन भी उपलब्ध है। पहाड़ों में लड़ाई यानी mountain warfare दुनिया में सबसे खतरनाक तरीके की लड़ाई होती है, क्योंकि इसमें ना केवल दुश्मन से लड़ना होता है बल्कि मौसम और साथ साथ ही जमीन यानी टेरेन से भी आपको लड़ाई लड़नी होती है। और इसीलिए यहाँ पर एक स्पेशल इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, स्पेशल ट्रेनिंग चाहिए सैनिकों को, और यही high altitude warfare को challenging बनाता है। अब भारत high altitude warfare में बहुत ही अग्रणी है, दक्ष है, क्योंकि हमने बहुत लड़ाइयां लड़ी है इन पर्वतों में। हमारा ऑलमोस्ट पूरा इंडिया चाइना बॉर्डर पर्वतीय है और जो 1947-48 में कश्मीर में लड़ाई हुई थी भारत पाकिस्तान के बीच में, वो भी वॉरफेयर, mountain warfare के रूप में थी। 1962 इंडो चाइना वॉर, ये भी माउंटेन्स में लड़ा गया था। 99 का कारगिल वॉर, ये भी कंप्लीटली पहाड़ों में लड़ा गया था। और दुनिया का सबसे ऊंचा बैटलफील्ड सियाचिन ग्लेशियर पर हमारी फौजें 1984 से तैनात हैं। अगर हम भारत के बॉर्डर्स को देखें मैप में, तो देखिए जो हमारा और चाइना का बॉर्डर है वो तो पूरा ही पर्वतीय बॉर्डर है, right from Arunachal Pradesh till Jammu and Kashmir, Ladakh region. और कश्मीर के साथ भी हमारा काफ़ी लंबा बॉर्डर, खास करके एलओसी, वो पहाड़ी क्षेत्रों में आ जाता है। उसके बाद हालांकि पंजाब और राजस्थान में ये बिल्कुल प्लेन्स या फिर डेजर्ट वाला एरिया है, लेकिन कश्मीर में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती है, एलओसी पे ही सबसे ज़्यादा समस्या होती है। तो कारगिल युद्ध भी वहीं लड़ा गया था और इंडो चाइना वॉर भी मोस्टली अरुणाचल प्रदेश यानी यहाँ पर ईस्टर्न सेक्टर में और साथ ही साथ लद्दाख में यानी कि यहाँ वेस्टर्न सेक्टर में लड़ा गया था। और यहाँ पर हम सियाचिन ग्लेशियर की लोकेशन भी एक बार देख लेते हैं। तो यहाँ पर स्थित है सियाचिन ग्लेशियर, जो दुनिया का सबसे ऊंचा बैटलफील्ड इस वक्त बना हुआ है। और इस वक्त चाइना और इंडिया के बीच में जो क्लैशेस हो रहे हैं वो मोस्टली पैंगोंग लेक के किनारे पर हो रहे हैं यहाँ पर, या फिर गलवान रिवर वैली के आसपास में क्लैशेस देखे जा रहे हैं।
तो क्योंकि भारत की सीमाओं का एक बहुत बड़ा हिस्सा पर्वतों में स्थित है, इसीलिए भारत की सेना हमेशा से माउंटेन वॉरफेयर स्किल्स को अहमियत देती आई है। हमारी सेनाओं का एक बहुत बड़ा हिस्सा स्पेसिफिकली इसी काम के लिए ट्रेन किया जाता है, पर्वतों में लड़ाई के लिए। तो अब आर्मी एग्जैक्ट फिगर्स कभी नहीं बताती है, लेकिन एक अंदाजा है कि भारत की सेना जो कि लगभग तेरह लाख स्ट्रेंथ है उसकी, उसमें से दो लाख सैनिक माउंटेन वॉरफेयर के लिए ट्रेन किए गए हैं, जो इस तरह के टेरेन में, इस तरह की ऊंचाइयों पर सर्वाइव भी कर सकते हैं और लड़ाई भी लड़ सकते हैं। एक आम नागरिक के लिए या फिर एक पर्वतारोही के लिए यहाँ पर केवल सर्वाइव करना ही अपने आप में एक चैलेंज होता है, लेकिन सैनिक यहाँ पर लड़ाई लड़ने के लिए ट्रेन किए जाते हैं। माउंटेन वॉरफेयर का सबसे पहला चैलेंज है सैनिकों की ट्रेनिंग। अब हमारे सैनिक ज्यादातर प्लेन्स एरिया से आते हैं। हाँ, पर्वतों से भी कई रेजिमेंट्स रिक्रूट करी जाती हैं, लेकिन ज़्यादातर जो सैनिक हैं वो एक अज्यूम आप कर ही सकते हैं ऑलमोस्ट 80-90% प्लेन्स एरिया से आते हैं, क्योंकि आबादी वहां पर ज़्यादा है। तो उन सैनिकों ने कभी पहाड़ देखे नहीं है, हिमालय की ऊंचाइयों पर रहने का, सर्वाइव करने का उनका जीरो एक्सपीरियंस होता है। तो सबसे पहले ऐसे सैनिकों को मेंटली और फिजिकली दोनों तरीके से तैयार करना होता है कि आपको पहाड़ में सर्वाइव करना है और आपको पहाड़ में लड़ाई लड़ने के काबिल होना है। तो उसमें सबसे पहला काम होता है माउंटेनियरिंग यानी पर्वतारोहण की ट्रेनिंग। तो बेसिक और एडवांस दोनों प्रकार की माउंटेनियरिंग की ट्रेनिंग दी जाती है, ताकि पहाड़ों में कैसे चढ़ना है, कैसे स्लोप्स पे चढ़ते हैं, किस तरह से रस्सियों का यूज करना होता है, इस तरह की बेसिक ट्रेनिंग दी जाती है। सैनिकों को एडवांस ट्रेनिंग में इस तरह की स्टीप स्लोप्स पर चढ़ना सिखाया जाता है रस्सियों के सहारे या स्पेशल इक्विपमेंट के सहारे। तो इसके लिए सेना ने कुछ स्पेशल स्कूल्स बना रखी हैं, जिनमें सबसे इंपॉर्टेंट है high altitude warfare school at Gulmarg in Jammu and Kashmir. यहाँ पर भारत की सेना की नहीं बल्कि देश विदेश के सैनिक आते हैं ट्रेनिंग के लिए। यूएस, जर्मनी, सभी देश अपने सैनिकों को यहाँ पर एडवांस्ड ट्रेनिंग के लिए, माउंटेन वॉरफेयर की ट्रेनिंग के लिए भेजते हैं। दूसरा है कारगिल युद्ध के बाद एस्टैब्लिश किया गया कारगिल बैटल स्कूल। ये है द्रास सेक्टर में, कारगिल डिस्ट्रिक्ट में। तो यहाँ पर भी एडवांस ट्रेनिंग दी जाती है माउंटेन वॉरफेयर की। और साथ ही साथ ऐसा नहीं है कि तैनाती के बाद ट्रेनिंग खत्म हो जाती है। इन स्कूल्स में ट्रेनिंग के बाद भी जो सैनिक हैं वो अपनी यूनिट्स में भी ट्रेनिंग करते रहते हैं। तो हर स्तर पर ट्रेनर्स उपलब्ध करवाए जाते हैं सेना के द्वारा, जो सैनिकों की ट्रेनिंग कंटिन्यूसली जारी रखते हैं। फिर सेना ने कुछ ऐसे रेजिमेंट्स बना रखे हैं जहां पर पहाड़ के लोगों को रिक्रूट किया जाता है, वहां के लोकल लोग जो पहाड़ों में रहने के आदी हैं। तो लद्दाख स्काउट्स जो हैं वो इनमें सबसे अग्रणी माने जाते हैं। लद्दाख स्काउट्स क्योंकि लद्दाख के रीजन के ही रहने वाले लोग हैं इसमें, तो इनको इतनी ज़्यादा ट्रेनिंग नहीं देनी पड़ती। जो बेसिक ट्रेनिंग है वो इनके पास ऑलरेडी है, बचपन से वो पहाड़ों में ही रह रहे हैं, तो उन्हें पहाड़ों को कैसे टैकल करना है, नेगोशिएट करना है, ये सब उन्हें ऑलरेडी आता है। तो उन्हें केवल एडवांस ट्रेनिंग देने की आवश्यकता होती है। अगला बड़ा चैलेंज है सेनाओं के लिए कि पहाड़ों में नॉन बैटल कैजुअलिटीज को कैसे कम किया जाए। नॉन बैटल कैजुअलिटी का मतलब है कि वो इंजरीज या फिर वो मौतें सैनिकों की जो लड़ाई के अलावा होती हैं। तो लड़ाई के अलावा मौत किन चीज़ों से होती है? वेदर और टेरेन। तो वेदर वहां पर बहुत ही चेंज होता रहता है। पहाड़ों में मौसम ऐसा है कि कभी भी बर्फबारी हो सकती है, कभी भी स्नो स्टॉर्म आ जाता है, कभी भी अवलांचेस हो जाते हैं, और साथ ही साथ ऐसे में बर्फ अगर सॉफ्ट है तो सीधा नीचे धंस सकते हैं। और वैसे ही challenging टेरेन है, यहाँ पर नॉर्मल चलते चलते ही कई सैनिकों की यहाँ पर गिरने से भी मृत्यु हो जाती है। तो यहाँ पर बेसिक ट्रेनिंग माउंटेनियरिंग की बहुत ही ज़रूरी है और उसके बाद वेदर से लड़ना भी आना चाहिए। तो वेदर में सबसे पहला चैलेंज है एक्लिमेटाइजेशन। एक्लिमेटाइजेशन का मतलब होता है कि जब आप किसी ऊंचाई वाले स्थल पर जाते हैं, तो जैसे आमतौर पर हमारे जो माउंटेन वाले एरियाज हैं वो चौदह हज़ार फीट की ऊंचाई से ज़्यादा पर हैं, तो वहां पर ऑक्सीजन के लेवल्स थोड़े कम होते हैं और ऐसे में शरीर को उससे यूज टू होने में काफ़ी समय लगता है। हमारा शरीर आदी नहीं होता कि इतने कम ऑक्सीजन में सर्वाइव करे, तो जो वहां पर पैदा हुआ है वहीं पर रह रहा है वो यूज टू होता है, हम नहीं होते हैं। तो उसमें बेसिक एक्लिमेटाइजेशन जिसमें आपको सांस लेने में भी तकलीफ ना हो, उसमें दो से तीन दिन मिनिमम लग जाते हैं। अगर एक टूरिस्ट भी लद्दाख जाता है तो उसे यही कहा जाता है कि पहले आप दो दिन कहीं मत घूमिए, अपने होटल रूम में रहिए, पहले थोड़ा यूज टू होइए, फिर आप बाहर जाना घूमने के लिए। तो ये एक्लिमेटाइजेशन सैनिकों के लिए बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि कई सैनिक एडवांस पोस्ट पर बहुत ही ऊंचाइयों पर तैनात होते हैं, तो ऐसे में उन्हें कुछ हफ्तों के लिए ट्रेन किया जाता है, एक्लिमेटाइजेशन में उन्हें यूज टू किया जाता है। और हाइपोथर्मिया का रिस्क भी हमेशा बना रहता है क्योंकि मौसम बहुत ही ठंडा है, रात को टेम्परेचर्स काफ़ी डिप करते हैं। तो अभी जो रिसेंटली गलवान वैली में भी क्लैश हुआ था, वहां पर हमारे ज़्यादातर सैनिकों की मृत्यु हाइपोथर्मिया से हुई थी क्योंकि वो लड़ाई के बाद पानी में गिर गए थे या फिर रात को उन्हें रेस्क्यू नहीं किया जा सका, तो टेम्परेचर लो होने के कारण वो हाइपोथर्मिया के शिकार हो गए। तो सैनिकों को ट्रेनिंग देनी पड़ती है कि कैसे आपको हाइपोथर्मिया से बचाव करना है या फिर कैसे आपको एक्लिमेटाइज करना है। अगला चैलेंज होता है मौसम और टेरेन से। तो मौसम जैसे जैसे चेंज होता है, बहुत तेज़ी से मौसम में बदलाव आते हैं, तो उसी प्रकार से सैनिकों को अपने आप को ढालना होता है। टेरेन के अनुसार भी उन्हें चलना या फिर लड़ाई लड़ना सीखना पड़ता है। तो इस प्रकार के स्टीप स्लोप्स में आप देखिए जहां चढ़ना भी मुश्किल है, अगर यहाँ पर दुश्मन हमला कर दे तो लड़ाई लड़ना बहुत मुश्किल साबित हो सकता है। तो पहाड़ों में मौसम बहुत तेज़ी से बदलता है, मिस्ट यानी कि धुंध आ जाती है, कभी भी दिखाई देना बंद हो सकता है, टेम्परेचर बहुत तेज़ी से गिरता है, हाइपोथर्मिया का रिस्क, स्नो स्टॉर्म और लैंडस्लाइड आ जाती हैं तो उसमें सैनिक हमारे फंस जाते हैं। और टेरेन में क्रिवासेस होते हैं, क्रिवासेस यानी कि जैसे ग्लेशियर्स के बीच में बहुत गहरे खड्डे जैसे होते हैं, उसमें सैनिक कई बार गिर जाते हैं, तो ये प्रॉब्लम सियाचिन में काफ़ी आती है। सॉफ्ट स्नो में धंस जाते हैं, रोड्स तो है ही नहीं आगे वाले जो एकदम माउंटेन्स है हमारे बॉर्डर पोस्ट पर, वहां पर पैदल ही जाना पड़ता है, there are no roads. Steep climbs हैं, लूज सॉइल है, लद्दाख में ये प्रॉब्लम भी ज़्यादा है कि लूज सॉइल है। तो आप देखिए सियाचिन में पिछले दस साल में हमारे 167 फौजी केवल वेदर के कारण उनकी जान जा चुकी है। यहाँ पर लड़ाई के कारण नहीं, केवल टेरेन या फिर वेदर के कारण ये अपनी जान गंवा चुके हैं। 2016 में अगर आपको याद हो तो फरवरी माह में एक बहुत बड़ा लैंडस्लाइड हुआ था, उसमें भी कई सैनिकों की जान चली गई थी। अगला चैलेंज होता है लॉजिस्टिक्स, यानी कि सामान को आगे लेकर जाना। अब ज्यादातर बॉर्डर पोस्ट, बिल्कुल जो फॉरवर्ड बॉर्डर पोस्ट है वो इस तरह की ऊंचाइयों पर होती हैं, तो यहाँ पर इतना वजन लाद कर जाना बहुत मुश्किल है। इंसान अपने खुद को वज, खुद के वजन को ढोले यहाँ पर वही बहुत होता है। ऐसे में एक सैनिक को आमतौर पर 35 से 40 किलो वजन अपने साथ लेकर चलना होता है और ये बहुत डिफिकल्ट होता है। तो यहाँ पर पहाड़ों में हर मूवमेंट स्लो होता है। इनफैक्ट आप चलते भी हैं तो चलने की गति भी स्लो हो जाती है, इतना तेजी से इंसान नहीं चल सकता। जैसा अगर आप प्लेन्स एरिया में एक किलोमीटर चल लेते हैं दस मिनट में, तो पहाड़ों में नहीं चल पाएंगे। तो मूवमेंट स्लो होता है, उसमें समय लगता है। ना केवल इंसान का मूवमेंट बल्कि गाड़ियों का मूवमेंट भी स्लो होता है, क्योंकि पहाड़ी रास्तों पर ट्रक्स और जीप्स भी धीरे चलते हैं। फिर जो एडवांस यूनिट्स हैं जो बिल्कुल बॉर्डर पोस्ट तक जाती हैं, पेट्रोलिंग करती हैं, वो अपने पास केवल दो या तीन दिन का राशन रखते हैं। तो ऐसा नहीं है कि उनके पास पूरे महीने भर का राशन है। तो उनके लिए पीछे सप्लाई रूट बनाना बहुत ज़रूरी है, उनको री करना, उन तक राशन पहुंचाना काफ़ी ज़रूरी होता है और इसीलिए कंटिन्यूसली मूवमेंट होता रहता है। इनफैक्ट लॉजिस्टिक्स एक युद्ध में बहुत डिटरमाइनिंग फैक्टर होता है, जो लॉजिस्टिक्स को अच्छे से मैनेज कर लेता है अमूमन युद्ध वही जीतता है। तो आर्मीज को यह देखना पड़ता है कि कहां पर हम अपने सैनिकों को पोजिशन करेंगे ताकि वहां पर आसानी से सामान पहुंचाया जा सके। अगर वो ऐसी डिफिकल्ट लोकेशन पर हैं जहां पर सामान पहुंचाने में ही तीन चार दिन लग जाते हैं तो फिर वो युद्ध लड़ने की उनकी कैपेसिटी थोड़ी कम हो जाएगी। तो सप्लाई लाइन को मेंटेन करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसके लिए डेडिकेटेड आर्मी के अंदर यूनिट्स होती हैं जो केवल यही काम करती हैं। और कई बार लोकल्स का इस्तेमाल किया जाता है सामान ढोने के लिए पहाड़ों में, क्योंकि उनकी आदत होती है पहाड़ों में चलने की, they are more equipped to walk in the snow on the slopes. और कई बार खच्चरों का इस्तेमाल भी किया जाता है सामान को ढोने के लिए। पहाड़ी रास्तों में ट्रक्स चलाना इतना मुश्किल काम होता है कि फौज ने पिछले साल जोजिला पास को क्लियर करने वाले एक ड्राइवर को स्पेशल अवार्ड दिया था, उसे एक मेडल से सम्मानित किया गया था, क्योंकि इन्होंने जोजिला पास जो कि कारगिल के पास में स्थित है वहां पर उन्होंने रोड को क्लियर किया था बर्फ से। अगला चैलेंज है मशीन्स का। इस हाई एल्टीट्यूड पे जब मशीन्स लाई जाती हैं तो उनके अंदर जाम होने की प्रॉब्लम बहुत कॉमन है, क्योंकि इसमें मैकेनिकल पार्ट्स होते हैं मूविंग, और ठंड में वो सब जम जाता है, उनमें ऑयल जम जाता है, ग्रीस जम जाती है। तो बहुत ही आम है कि राइफल्स लॉक हो जाती हैं, जाम हो जाती हैं, बोफोर्स गन जैसी मशीन्स भी जाम होने की कंप्लेंट्स आ चुकी हैं। तो ऐसे में हाई एल्टीट्यूड पे इन मशीन्स को सर्विस करना, इनमें लगातार ग्रीस करना, इनमें ऑयल डालना बहुत ज़रूरी होता है। और राइफल्स को भी कंटिन्यूसली जो सैनिक हैं वो उसको चेक करते रहते हैं कि कहीं जाम तो नहीं हो गई है। लेकिन अगर युद्ध के समय इस तरह की जाम की स्थिति आ जाती है तो बहुत मुश्किल है। और देखिए सर्विसिंग या ग्रीस करना ये सब जब लड़ाई नहीं चल रही है तब तो आसान है, किया जा सकता है, लेकिन जब युद्ध जारी है, तीन दिन चार दिन कंटिन्यूसली लड़ाई चल रही है, तो उसमें ये सब करने का समय नहीं मिलता है। फिर हाई एल्टीट्यूड पे हेलीकॉप्टर्स भी इतनी आसानी से नहीं उड़ते हैं। आपको लग रहा होगा कि सियाचिन पे सप्लाई कितना आसान है, हेलीकॉप्टर क्या ड्रॉप करके आ गया, लेकिन आपको बता दूं कि वहां पर केवल एक ही हेलीकॉप्टर है जो सियाचिन तक पहुंच सकता है। क्या आप उसका कमेंट में मुझे नाम बता सकते हैं? मैंने एक अपने प्रीवियस वीडियो में उसका मेंशन किया था। तो ऐसा नहीं है कि सारे हेलीकॉप्टर, बड़ी कैपेसिटी के हेलीकॉप्टर सियाचिन में उड़ान भर सकते हैं, क्योंकि उन्हें लिफ्ट नहीं मिलता है, एल्टीट्यूड बहुत ऊंचा है तो वहां पर हवा बहुत थिन होती है, इसलिए हेलीकॉप्टर्स को प्रॉब्लम आती है। फिर जो जीप्स और ट्रक्स के अंदर फ्यूल होता है, डीजल जम जाता है, उस डीजल को फिर से गर्म करना पड़ता है, कई तरह के नुस्खे अपनाए जाते हैं उसके लिए। एंटी फ्रीज आजकल आते हैं मटीरियल्स, उनमें डाला जाता है डीजल पेट्रोल में। उसके बाद बैटरीज बहुत जल्दी पावर लूज करती हैं हाई एल्टीट्यूड में। जो बैटरी आमतौर पर प्लेन्स एरिया में 10 घंटे चल जाएगी, यानी कि 30 डिग्री के तापमान पर जो 10 घंटे का बैकअप देगी, वो बैटरी पहाड़ों में केवल एक या दो घंटे चलती है। बहुत जल्दी पावर लूज होता है बैटरीज का। तो ऐसे में रेडियो और कम्युनिकेशन इक्विपमेंट को चलाए रखना बहुत ही क्रिटिकल होता है। अगर बैटरी खत्म, आपका कम्युनिकेशन कट, तो फिर आप पूरी तरह से कट ऑफ हो जाते हैं, बैकअप नहीं बुला सकते अगर कोई ज़रूरत आन पड़े। तो इसीलिए बैटरीज का मैनेजमेंट भी बहुत इंपॉर्टेंट है।
फिर आते हैं युद्ध पर, एक्चुअल लड़ाई पर। तो देखिए, लड़ाई के दौरान पहाड़ों में जो ऊंचाई पर बैठा है उसको बहुत बेनिफिट होता है, सारा बेनिफिट उसी व्यक्ति को मिलता है और ऊंचाई को वापस कैप्चर करना काफी मुश्किल है। तो जो भी ऊंचाई पर बैठा होता है वो डिफेंसिव पोजीशन ले लेता है और उसको नीचे ग्राउंड वाले लोगों पर गोली चलाना उसके लिए काफी आसान है, क्योंकि ऊपर जो बैठा है वो हिलता नहीं है, जबकि नीचे जो है वो एक जगह से दूसरी जगह हिलेगा, आसानी से दिख जाता है। तो they are very easy targets, उनको एक एक करके चुन चुन के गोली चला के मारा जा सकता है या फिर जो भी वेपन है उससे टारगेट किया जा सकता है। अगर अटैकर नीचे से अटैक करता है पहाड़ी की टॉप पर तो उसको हमेशा ज्यादा लोग चाहिए। मान लो कि इस टॉप वाले डिफेंसिव पोजीशन पर 10 सैनिक तैनात हैं, तो अगर इस पर हमला करना है नीचे से तो यहाँ पर कम से कम 60 या 70 सैनिक चाहिए उस पर अटैक करने के लिए। कारगिल युद्ध के समय हमारे साथ यही हुआ था, जो टॉप मोस्ट डिफेंसिव पोजीशंस थी वो सारी पाकिस्तान की आर्मी ने कब्जे कर ली थी, क्योंकि वो खाली कर दी जाती थी सर्दियों में, और फिर हमारे सैनिकों ने फिर से कारगिल युद्ध के दौरान इन सभी पोजीशंस को रिकैप्चर किया था। और आपने शायद टाइगर हिल का नाम सुना होगा, the battle for Tiger Hill, तो वो बहुत ही ऊंचाई वाले स्थल थे और बहुत ही बहादुरी और जांबाजी के साथ हमारे सैनिकों ने उन टॉप्स को फिर से अपने कब्जे में लिया था। अब रिसेंटली जो गलवान वैली वाला क्लैश है, यहाँ पर भी क्या है कि चाइना के पास थोड़ी सी ऊंचाई वाले स्थानों पर पोजीशंस हैं, तो ऐसे में नीचे जो रिवर वैली वाला, रिवर बेड वाला एरिया है, वहां से हमारे सैनिक जाते हैं, आसानी से उन्हें दिख जाते हैं, उनके टारगेट में होते हैं। फिर लद्दाख में पेड़ पौधे ज़्यादा नहीं है, वेजिटेशन नहीं है, तो कहीं पर आप कंसील भी नहीं कर सकते अपने आप को, डिफेंस के लिए, बचाव के लिए आप छुपा भी नहीं सकते हैं। तो टारगेट करना बहुत आसान होता है सैनिकों को जो ऊपर बैठा है उसके लिए हाइट पर। पैंगोंग एरिया में जो क्लैश का दूसरा लोकेशन है, वहां पर भी अभी यही समस्या है कि चाइना ने इन फिंगर्स के जो रिजेस हैं, यानी ये जो टॉप मोस्ट पोजीशंस हैं, यहां पर अपने डिफेंसेस स्थापित कर लिए हैं। तो अब इनको यहां पर चाइनीज का रहना हमारे लिए काफी खतरनाक है, क्योंकि ये डायरेक्टली नीचे हमारे डिफेंसेस के ऊपर इनकी नजर रहती है और कभी भी ये अटैक कर सकते हैं। तो ये सारी समस्या की जड़ है। तो माउंटेन्स में जिसके पास हायर वेंटेज है, जिसके पास ऊंचाई वाले स्थल का कब्जा है, उसको हमेशा बेनिफिट रहेगा। तो ये टैक्टिक्स और स्ट्रैटेजी में सिखाया जाता है सैनिकों को कि कैसे इन एडवांस या फिर इन हायर पोजीशंस के ऊपर कब्जा जमाना है या फिर इन्हें रिकैप्चर करना है। तो इसके लिए तरीका क्या अपनाया जाता है, देखो जो लेस गार्डेड साइड है, जहां से दुश्मन कभी सोचता नहीं है कि कोई अटैक करेगा, वहां से चढ़ाई चढ़ो। खास करके जो स्टीप स्लोप्स होती है उनको यूज किया जाता है, जहां पर दुश्मन कभी सोचेगा नहीं कि यहां से हमला होगा। और इसका बेस्ट एग्जाम्पल अगर आपको बताना चाहूं तो लक्ष्य नाम की एक मूवी आई थी 2004 में ऋतिक रोशन की, आप उसे जरूर देखिएगा, आप पूरा mountain warfare समझ जाओगे। जो मैंने इस लेक्चर में समझाया है वो 80-90% चीजें आपको इस मूवी में देखने को मिल जाएंगी। इस मूवी में यह भी दिखाया गया कि कैसे रात को अटैक किया जाता है, क्योंकि यहाँ पर वेजिटेशन नहीं है ट्रांस हिमालयज में, तो रात के समय दुश्मन को आप दिखाई नहीं देंगे, इसीलिए आर्मी रात के समय ही हमला करती है। लेकिन अगर रात को लड़ने के लिए हमारे पास नाइट विजन गॉगल्स नहीं है और अन्य इक्विपमेंट नहीं है तो फिर बहुत परेशानी हो सकती है। इसीलिए इंफ्रास्ट्रक्चर, फिटनेस, स्ट्रैटेजी सब कुछ आवश्यक होता है, सब कुछ होना चाहिए, तब जाके mountain warfare में हम जीत हासिल कर सकते हैं।
एक और फैक्टर है लोकल रेजिडेंट्स का। तो कारगिल युद्ध के समय भारत ने इसका इस्तेमाल किया था। लोकल रेजिडेंट जो हैं उन्हें पहाड़ पता है कि कहाँ से किस पहाड़ी पर कैसे पहुंचा जाए, वो उस एरिया में यूज टू हैं। चरवाहे खास करके जो पहाड़ों में अपने बकरियों को या फिर भेड़ों को लेकर जाते हैं, उन्होंने इंडियन आर्मी की हेल्प करी थी। इनफैक्ट उन्होंने ही सबसे पहले हमें बताया था, अवगत कराया था कि जो हायर पोस्ट हैं उन पर पाकिस्तान की आर्मीज ने कब्जा कर लिया है। तो लोकल रेजिडेंट फोर्स मल्टीप्लायर का काम करते हैं। They can assist the troops, they can guide the troops, उनके उनको गाइड कर सकते हैं और टेरेन के बारे में डिटेल्ड जानकारी दे सकते हैं। इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। Thank you very much for watching this. Have a great day.